जय हिंद दोस्तों, यूपी पुलिस एसआई यानी यूपी दरोगा के लिए आप लोगों के admit card, exam city and dates की इंफॉर्मेशन जारी कर दी गई है। 12 नवंबर से होने वाली परीक्षा आप लोगों की जो है यहाँ पर आप बता दिया जाएगा आप लोगों को कि आपकी एग्ज़ाम में कब है, किस शिफ्ट में आयोजित होने वाली है, पूरी डिटेल्स, और आप अपने Admit Card जो है कैसे Download करेंगे, अपने एग्ज़ाम सिटी एंड डेट्स की इन्फॉर्मेशन कैसे देखेंगे, इसके बारे में इस वीडियो में मैं जानकारी देने वाला हूँ। तो अपडेट आई है, ऑफिशियली जो है अनाउंस कर दिया गया है, जो यहाँ पर आप देख पाएंगे। मैं आगे वीडियो में आप लोगों को पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ आपके एग्जाम सिटी एंड डेट्स की इन्फॉर्मेशन देखने का, आपके Admit Card को Download करने का। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी अपडेट आती हो आप लोगों तक पहुंचती रहे। उससे पहले एक बहुत ज़रूरी सूचना, अनअकैडमी पर अभी जो है Unacademy SSC Combat scholarship test चल रहा है। यहाँ पर आप जो है रैंक वन से लेकर तीन के बीच अगर आते हैं तो आपको एक साल का Subscription फ्री मिल सकता है, और अगर आप जो है एक हज़ार तक की रैंक में भी आते हैं तो आपको कुछ ना कुछ प्राइस मिलेगा। इसमें चालीस क्वेश्चन रहते हैं और पचास मिनट का समय आप लोगों को दिया जाता है, ठीक है। तो एवरी संडे बारह बजे ये चालू होता है, और अगर आप इसमें Subscription लेना चाहते हैं अनअकैडमी पर तो मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं SUPER10 करके, तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इस जो है स्कॉलरशिप जो टेस्ट है इसको ज़रूर जो है अटेम्प्ट करिएगा। अब यहाँ पर आप देखिए, यह है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ की ऑफिशियली वेबसाइट, और सारी अपडेट्स यहाँ पर ही जो है आती है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि दो तारीख को यानी दो नवंबर को ये अपडेट किया गया है। पुरुषों एवं महिलाओं के लिए उप निरीक्षक नागरिक पुलिस तथा पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर, ठीक है, पीएसी एन अग्निशामन द्वितीय अधिकारी के पदों पर सीधी भर्ती 2021 के समकक्ष ये आपका नोटिस आया है, जिसमें यहाँ पर आपका जो ऑनलाइन मॉक टेस्ट का लिंक है वो भी एक्टिव कर दिया गया है, ठीक है। फेज़ वाइज आपके लिखित परीक्षा के शहर एवं दिनांक की जो लिंक है वो भी यहाँ पर एक्टिव कर दी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, ये आप लोगों का उक्त जानकारी अभ्यर्थी को आवंटित परीक्षा तिथि से दस दिन पूर्व ही प्रदर्शित होगी, ठीक है। जिन लोगों का नहीं बता रहा है उनका कब बताएगा, और जिन लोगों को यहाँ पर बोला है कि दस दिन पूर्व, तो वो किस टाइप से होने वाला है यहाँ पर आप देख देखिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट लिंक है, यहाँ से जाके आप जो है ये देख सकते हैं और यहाँ से मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ सब जो है I have कर लीजिएगा और सबमिट कर लीजिएगा, तो ये मॉक टेस्ट आप लोगों का हो जाएगा स्टार्ट, ठीक है। तो यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिस अकॉर्डिंग आपकी एग्जाम में होने वाली है उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर चीज़ें आप लोगों को बता दी जाएगी, ठीक है। तो ये तो मॉक टेस्ट की बात हो गई। अब यहाँ पर हम बात करते हैं आपके एग्जाम सिटी और डेट्स को। नीचे वाला लिंक पर आप क्लिक करेंगे, नीचे वाले लिंक पर क्लिक करेंगे, इसको डेस्कटॉप मोड कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर और आप लोगों की जो जन्म तारीख है, ठीक है, वो यहाँ पर आप डाल के जो है सबमिट करेंगे, ठीक है। Download Admit Card ये यहाँ पर देख पा रहे होगे, Admit Card Download करके दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आप लोगों का जो पंजीकरण संख्या है और अपनी जन्मतिथि है आप लोगों को डाल के ये आपको जमा सबमिट कर देना है, तो आप लोगों के आगे की डिटेल्स यहाँ पर बता दी जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप लोगों को परेशान नहीं होना है जिन लोगों का दिखा नहीं रहा है, ठीक है, तो उसको उनको उन बोला है कि यहाँ पर जिन लोगों का दिखा रहा है, ठीक है, उनका ही शुरू में एग्जाम है, ठीक है। और यहाँ पर वो बोल रहा है कि उक्त जानकारी जो अभ्यर्थियों को आवंटित परीक्षा तिथि से दस दिन पूर्व प्रदर्शित होगी, मतलब आप लोगों का एग्जाम बारह को है तो यहाँ पर दो तारीख को जिनको बता रहा है उनका एग्जाम बारह को होगा, तीन को बता देगा जिनका तेरह का होगा, ठीक है, चौदह का जिनको होगा उसको चार को बता देगा। तो कुछ इस तरीके से होने वाला और इसी तरीके से आप जो है इसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट कर।